वृत्त का केंद्र है O, तो यहाँ पर एक वृत्त दिया गया है जिसका केंद्र है O। AC एक स्पर्श रेखा है बिंदु C पर, तो यहाँ पर ये जो AC है ये स्पर्श रेखा है बिंदु C पर। रेखाखंड AC की लंबाई ज्ञात करें, तो यहाँ पर ये जो रेखाखंड है AC, इसकी हमें लंबाई ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर ये जो AC है ये तो स्पर्श रेखा है और जो OC है वो है एक त्रिज्या, और हम जानते हैं कि जो त्रिज्या होती है वो स्पर्श रेखा पर लंब होती है। तो यहाँ पर ये जो कोण है, ये कोण OCA, ये कोण एक समकोण है, और अगर ये कोण एक समकोण हो गया तो ये जो त्रिभुज है यहाँ पर ACO, ये हो जाएगा एक समकोण त्रिभुज। और अगर ये समकोण त्रिभुज हो चुका है तो हम पाइथागोरस का प्रमेय इस्तेमाल कर कर इस त्रिभुज की भुजाएं निकाल सकते हैं। तो हमें निकालनी है ये भुजा AC और हमें यहाँ OC दिया गया है, AB दिया गया है, पर BO या OB नहीं दिया गया है। अब अगर तुम ध्यान दो तो जो OB है वो तो दरअसल त्रिज्या ही है, तो यहाँ पर जो OC त्रिज्या है वो है तीन, तो OB जो त्रिज्या है वो भी होगी तीन। तो अब यहाँ पर ये जो इस त्रिभुज पे ये जो कर्ण है ये AO, ये हमें पता चल चुका है, ये है दो धन तीन, यानी ये बराबर है पाँच। तो यहाँ पर जो AO है वो मैं यहाँ लिख देता हूँ कि ये जो AO है इसे गुलाबी रंग से दर्शा के मैं लिख देता हूँ कि इसकी लंबाई है पाँच। तो अब इस समकोण त्रिभुज में ACO में हमें OC पता है तीन, हमें AO पता है पाँच और हमें AC निकालना है जो है रेखाखंड AC की लंबाई। तो यहाँ पर रेखाखंड AC को मैं यहाँ ले लेता हूँ, इसकी लंबाई ले लेते हैं x और अब लगा देते हैं इसमें पाइथागोरस का प्रमेय। तो पाइथागोरस के प्रमेय के अनुसार हमें मिलेगा x का वर्ग, x का वर्ग धन यहाँ पर ये वाली भुजा यानी कि तीन, ये तीन का वर्ग, ये जो है ये बराबर होगा ये वाली भुजा कर्ण के वर्ग के, यानी कि ये होगा पाँच का वर्ग। तो हमें मिल रहा है कि जो x का वर्ग है धन यहाँ पर ये हो जाएंगे तीन का वर्ग नौ और ये बराबर है पाँच का वर्ग यानी कि पच्चीस के। अब अगर मैं दोनों तरफ नौ से घटा दूंगा तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा कि जो x का वर्ग है वो बराबर है पच्चीस ऋण नौ के, यानी कि वो बराबर है सोलह के। और अब x निकालने के लिए मैं दोनों तरफ वर्गमूल ले लेता हूं, तो जो x होगा वो बराबर होगा धनात्मक और ऋणात्मक चार के, क्योंकि सोलह का जो वर्गमूल होता है वो धनात्मक और ऋणात्मक चार होता है, पर AC तो लंबाई है तो वो ऋणात्मक नहीं हो सकती, तो मैं यहाँ लिखता हूँ वो है धनात्मक चार। तो जो रेखाखंड AC है उसकी लंबाई हमने निकाल ली है वो है चार।